जल्दी चलो तुम दोनों वक्त बर्बाद कर रहे हो हम वक्त बर्बाद नहीं कर रहे हैं हम तो जारी में शेर खान को दो रहे हैं शेर खान की चिंता छोड़ो तुम्हें इस बात की फिक होनी चाहिए कहीं हम पीछे न रह जाए बहुत थक चुका हूं कोई तो समझो ऐसा कुछ नहीं होने वाला तुम्हें खुद चलना होगा सिंबा आगे कुछी दूरी पर पानी में ठीक है तुम सबको जाकर खबर कर दो कि कुछ देर के लिए यहां ठहरेंगे बिल्कुल सही का अभी सबको बताता हूं हो हम कुछ देर के लिए हां पर रुखेंगे दोस्तों अंच्छा हू आम यह रुक गया 你 साफर तो दिन प्रमी कुछी होता जारा मख़ूंश्य कर रहा है मूटू मुछे तो लगाता कि तुम ठक गयी हो मौप मुझे लगता है कोई खत्रा है अ इसका मतलब यह कि तुम्हारी लुटेरो वाले पुति पर जाग गई है क्या तुम्हें का को देखा है बहुत दिन से दिख नहीं रहा नई तुम ही क्या पता हो सकता उसकी सिंबा से लड़ाई हूई शार्द उस दिन दुश्मन से हाथ मिला लिया तुम्हें से किसी को यह पल चाहिए कफी मीठे हैं इसके पहले कि में नीची आज़ा बता दो यह शहर जितने मीठे तो नहीं है पर काम चल जाएगा हम भूख नहीं है बलू तुम लोग इतने उदास्तू लग रहे हो क्या इसका मतलब यह नहीं कि वो गद्दार है वो कोब्रा से मिलने गया है ज़रूरी काम से वो सारे सांपों का राजा है भूल गया क्या तो इसका मतलब यह है कि शेर खान के खिलाफ हमारी फौज और बढ़ जाएगी तुम समझ गया दोस्त है जान में जान आ गई हाँ सिंबा तुमने कितनी सुन्दर जगे चुनी है अराम करने के लिए तो का कोई अच्छी कबर लाए हो क्या बताओ कैसा रहा मैं सब जानना चाहता हूं कि इंक कोब्रा को बहुत खुशी हुई कि हम उसे अपने दल में शामिल कर रहे हैं अपनी सेना के साथ वो जल्दी आ ज क्या किंग कोब्रा उस आग उकरने वाले कोब्रा को जानता है हाँ उसे जानता है सिंबा हरानी की बात यह है कि सफेद कोब्रा किंग कोब्रा का भाई था तो फिर सफेद कोब्रा ने हम पर हमला क्यों किया था पिछली बार सफेद कोब्रा हमेशा है दूस्ट और पापी र मुझे नहीं लगता, वो जानता है कि एक बार तुम्हारे साथ हो गया तो उसे कोई खत्रा नहीं मुझे लगता है कि हम सब को मिलके किंग कोबरा और उसके सात्यों का स्वागत करना चाहिए अच्छा विचार है, उसे खुशी होगी तो सिम्वा ये सोच रहा है कि तुम उसकी फौज में शामिल होने वाले हो तो इसमें असने की क्या बात है, मैं अपने दिमाग की शातिर चालो पर हस रहा हो, समझे तुम कुछ दिर के लिए मुझे लगा कि तुम लोग मेरा मजाक उड़ा रहे हो और हम मजाक उड़ाएं भी तो तुम क्या कर लोगे वसूर ये भी अपने भाई की तरह भावनाव में जाता जड़ा सबलके तुम मेरे भाई के बारे में क्या जानते हो, तुमें कोई खबर है, मैंने सुना उसके साथ कोई दुरगट्टा हुई है, बोलो तुम जो उपर वाले की यादा थी है बताओ क्या हुआ था वरना तुम बहुत पश्टा ओगी है तुम क्यों जानना चाहते हो वो तो तुम्हारे परिवार सालग हो गया है ना, मेरे परिवार को यह जानने का के शेर खाम अगर तुम्हें पता भी चल जाए तो तुम क्या कर लोगे अगर मैं बताओ कि वो मगरमच्छों के खाटी में गिर गया था पानी में इसका जिम्मेदार कौन है कौन वही लोग जिनकी दावत में तुम जा रहे हो रुको जरा बताओ इस साप को इसके भाई को क्या हुआ रहा है बहुत बुरा हुआ ऐसा किसी के साथ ना हो वो जंगल में देश्यत फैला रहा था कितना बुरा अंत हुआ उसका बहुत दर्दनाग था वो सफेद कोब्रा सिंबा के दोच बख्षोड का पीछा कर रहा था वो आग उगल रहा था जंगल में तबाही मचा रहा था छोड़ो अभी पिर वो कभी लोट का नहीं आया अधी पिर वो कभी लॉट का नहीं आया हम एपने भाई की जान का बद्ला ले रहे है इतनी जल्दी भी क्या है मैं जानना चाहता हूं तुम्हारी चाल क्या है सिम्बा और उसके साथ यो को बार कर मैं एपने भाई की जान का बद्ला लूगा मेरे पास इससे बहतर प्रस्ताव है इसलिए तो तुम्हें यहां बुला और उसके सात्यों और फिर्य हमारा राज होगा इसके बारे में तुम्हारी राए क्या है कि बात तो तुम्हारी सही है कुछ घली वक्त थो इसके क्या जडूरत है हम दो बार से हार चुके हैं अब लोगो जो शक्तिशाली घंड़े भी उनकी तरफ हैं आप सिब्बा को अब अफुजूर के बगार नहीं रहा सकते हैं यह क्या कर रहे है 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 hail आप प्लूब को है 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 आप है आप माफ कीजिए मुझे इसकी शकल पसंद नहीं समस्ता हो अगर तुम यह नहीं करते तो मैं इसे चुप करा था पर तुम ने कैसे किया यह यह मेरा अपना तरीका है किसी और दिन बताऊंगा अभी मैं अपनी योचा के बारे में जर्चा करना चाहता हूं अब मैं तुम्हारी तरफ से लड़ूँगा बहुत मेरे दोस्त के अपनी फौच को बुला लू जल्दी से और तुम है में से जागो वेवकूर थाम से सुनो यह बहुत जरूर यादेश है के साधिश मैं को नू तेक है अब तांस सुनू सुनू यह यह है भाई के कातिल हम छोड़ेंगे रही नहीं चुपके सिनका पीछा करो कोई हमें देखने ना पाए हुआ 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 तरु हुआ हुआ कि संबल कर रुकने से पहले मुझे बता दिया करो नहीं तो चोट लग जाएगी आप मोटू इधर हाओ क्या हो कि कुछ और दिखाए देरा है तुमको अध्मजी आरा है देखो थोड़ी देर यहां रुख जाना शाहिए आराम करने के लिए अच्छा हुआ वैसे भी दिन बर उड़कर ठक गया हूँ शुक्र है हम रुख गए इस गर्मी ने तो जाल ले ली है तुम्हारी बारी है फ्लैश अरे बहुत खुफ तुम बहुत अच्छा करते हो तुम सेच में बहुत अच्छा कर रहे हो का अब तक कोब्रा की फोच को यहां पहुच जाना चाहिए था ना अब तक आय क्यों नहीं हो तीराज रखो तुम ठीक कह रहे हो जब वो आ जाए मुझे खबर कर देना अब बख शोट मुझे आराम करना है ठीक है मुझे एसा लग रहे हमारी जान को खत्रा है हमें सिंबा को बताना चाहिए बस नहीं कहाँ चलो आख सिंबा क्या हुआ तुमारा पनीर खतम हो गया सिंबा हमारे जान को खत्रा है हमारे पनार कुछ आजीस दिखाई बढ़ रहा क्या तुम इसके बारे में और जानकरी दे सकते हो कुछ खास नहीं कुछ नहीं दिखाया बस अचानक रोश्नी नजर आई मुझे लगा कि यसे घास भी हर्चल हुई है और इसका क्या मतला मैं मुझे समझ नहीं पाया क्या घचत से थाँ नहीं क्यांक पाया बांदसे स्थे ठासिरों ह मैं पात्स्थ मुझे चिंटा हो रही है क्या हुआ दोस्तों यह तुम आमला का बीर लग रहा है क्या बात है तुम दोनों के अबस में लड़ाई हुई है तुम दोनों को मैंने ऐसे कभी नहीं देखा है पहले कुछ नहीं यह बताओ घास से कासा कत्रा हो सकता है कोशिश करता हूँ सूचना पड़ेगा जवाब मिल गया मिल गया मिल गया तो अगर घास में साप चुपकर बैठा है तो उस घास से कत्रा होगा तुम चुह कह रहे हो वाव क्या पात यह बहुत कमाद चला है तुमें साम तुम्हें कमाल कर दिया इसका मतलब कोब्रा ही है क्या कर रहे हो चोलो मुझे यह खतनान बात है सिम्मा को बताना होगा साम आओ चोलो मुझे इसका मतलब कोब्रा गदाल निकला सब को पताता हूं कि दुश्मन हमारी और आ रहा है पता नहीं हमारी चाल कामियाब खुई भी या नहीं यह तो मैं नहीं जानता सरकार लेकिन वो सिम्बा को हरा देगा और आप राजा बत जाएंगे इसी दिन का इंतसार है जल्दी कोब पुरे लड़ाई के मैदान में बुलाएगा तब सिम्बा हार मान कर हमारे आगे खुट्टे देगा उसकी तो कट जाईए सरकार नाग कोई भी जिन्दा रही बचेगा फिर तो और भी अच्छा है मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है मैंने हमेशे आपके कलपना शक्त की दाद दी है सरकार हां मैं कलपना कर रहा हूँ उसके पराज चहरे की साथियों घास से बहार निकलो जल्दी जल्दी जाओ दोस्तों जल्दी से नदी की तरफ नदी की दरफ को प्रा की वर्ज घास को छिब है हमला करने वाले हैं चल्दी सब सुरक्षा जगा पर चलो है जाल रखना वह घास में पी हो सकते हैं थाधम दमिब्जे नहीं है जल्दी है सब को मारने과 दठर ले रहा हूं क्या पता कभ जूरोज बढ़ जाए बग शौट अपने पीछे देखो दोश्मनने हमला कर दिया तुमारे लिए लाया हूँ मजाया ना देखो मेरा निचाला सीदा नाख पी मारा तुम ने जटका दिया फ्लेशने उसे जलो चल कर देखते हैं क्या अलत हो कि उसकी आजाओ फे दोस्तों तुम दोनों वहां मत जाओ वहां पर कोब्रा तुम पर हमला कर सकता है और वैसे भी तुम दोनों नहीं बताया था इस हमले के बारे में लगता कि हम लुटे रहे उन रिंगने वाले आलती सांपों से ड़ते हैं हम सिर्भ देखना जाहते हैं कि फ्लेश ने उसके क्या है क्या था क्या फ्लेश ने कोब्रा के साथ लडाई की वॉबक्षॉप का पीचा कर रहा था इसलिए फ्लेश दूर्ट पर हमला किया यटका दे वो अपनी कड़वाहट और नफ्रत की वज़े से जानगा वावेठा उसके साथ जोपी हुआ वो उसी लायक था वह तार था तुमारी तरह तुम जूट बोल रहो का मैं भाई की जान का बदला लूगा अपनी बक्वास बंद करो और ना तुमारी हालत भी तुमारे भाई जासी कर दूगा अपनी अंखें बन कर लो नहीं का उसकी आंखो में मत देखो कहीं और देखो बचाओ बचाओ अब कुछ करना चाहिए बगीरा वो का को समय कर रहा है का तुम उसकी तरफ मत देखो गबराओ मा तुमें कुछ नहीं होगा अब कर दो चूद ला मत उसे अब अब फ्लैश जल्दी करो का को तुमारी जरूरत है अब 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 तुमारा अंतनस्दीक आचुका है गतार अब जेयर खाॉन से दोस्तीक करके आराच तक किसका भला हुआ है बहुत बड़ी घल्ती तमने सोचा भी कैसी कि तुम हमें धोका दोगे अब तुमारी खायर नहीं अब उसे जाने दो यह खत्तार है सिम्बा मैंने कहा उसे जाने दो यह अपने भाई की तरह यह खत्तार निकला इसे मारना ही होगा इसे मारने से हमारे राज्ये में शांती तो लोट कर नहीं आएगी ना पर अगर हम इसे माफ कर दें और जाने दें तो शायद किंग कोब्रा को सबख सिख जाए लगता उसका काम तमाम हो गया चान बचाने का शुक्रिया हमारे जंगल का कानून कभी गढ़्दारों का माफ नहीं करता लेकिन मैं ऐसा कोई काम करके अपने आपको राजा नहीं कहलाना चाता जो की गलत हो तुम सबने मिलकर मेरे साथ धोक्य बाजी की है और मैं तुम्हें जाने दूगा तुम्हें जंगल से निकाला जाता है दुबारा यहां कभी मत आना बिल्कुल सही फैसला है बक्षाट अब हम हमारी जादू शक्ती का उप्योग करेंगे जैसा तुम कहो सिंबा जिस साधर्ष राज्य का सपना सिंबा और उसके साथियों ने देखा है उसे स्थापित करने में और कठेनायों का सामना करना पड़ेगा क्या शेर खान सिंबा के खिलाफ फिर कोई चाल चलेगा आगे क्या होता है ये जानने के लिए जरूर लोटिये